नमस्कार आज हम देखेंगे प्रसिडेंट टूल के बारे में ठीक है कि प्रसिडेंट टूल क्या कहता है तो प्रसिडेंट टूल को हम रश्पति सासन भी कहते हैं प्रसिडेंट टूल 356 में आता है अटकी 356 में प्रसिडेंट टूल के बारे में है अब कहरा है कि प्रसिडें to comply with the direction of the center of the center or there is any failure of the constitutional emergency, precedent rule can be imposed on a such state, यानि किसी भी state में failure of constitutional machinery हो जाए, यानि किसी भी state में constitution का failure हो जाए, मतलब constitution का recording काम नहीं हो रहा हो, तो उस time पे क्या कहा जाएगा, कि precedent rule लागू किया जाएगा, ठीक है, अब precedent rule लागू होगा, जब precedent rule declare होगा, तो precedent and जो किसी भी state में, तो किस business पे होगा, जो report गवर्नर बना के भेजेगी precedent को ठीक है, यानि suppose कि यूपी में क्या कहते हो, कि precedent rule लागू होना है, यूपी में constitutional का failure हो रहा है, तो यूपी का जो गवर्नर है, यानि राजपाल, वो क्या करेगा, राष्टपती को report बना करके भेजेगा, और उस बहापर पर राष्टपती क्या करेगा, precedent rule लगाएगा, ठीक है, अब precedent rule लगाने का approval और duration क्या क्या है, ठीक है, तो कहता है, प्रोक्लमेशन मस्क पी put by the both house of the parliament by simple majority, यानि दोनों house के पारलेमेंट, यानि स्वारी, पारलेमेंट के दोनों house लोगसभा और राष्टपती से पास होना चाहिए, किसमें simple majority में, simple majority में पास होना चाहिए, और कब तक within a two month, यानि जब इशू होगा, प्रोक्लमेशन इशू होगा, उसके दो महीने के अंदर अंदर simple majority से लोगसभा राष्टपत से दोनों से पास हो जाना चाहिए, ठीक, और जब यह approval precedent rule लगो हो जागा, तो यह कम से कम, मतलब 6 महीने तक continue चलेगा, लगतार 6 महीने तक चलेगा, एक बार में ठीक है, और उसके बाद फिर से अगर आपको लगाना है, तो फिर क्या, फिर एक बार और approval लेकर आईए, फिर अगले 6 महीने तक चलेगा, और ऐसा करके कब तक चलेगा, तीन साल तक, ठीक, तीन साल तक क्या होगा, आप maximum तीन साल तक किसी भी स्टेट में continue प्रेसिडेंट रूल लगा सकते हैं, लेकिन आपको क्या होगा, हर 6 महीने approval लाना पड़ेगा, पार्लेमेंट से, ठीक है, पार्लेमेंट से, जैसे सपोस कीजिए कि UP में प्रेसिडेंट रूल लगा, ठीक, या आज लगा, और आज से लेकर के 6 महीने तक continue रहेगा, ठीक है, और उसके बाद भी अगर जारी रखना है, तो फिर से आगली 6 महीने के लिए आपको approval लाना पड़ेगा, पार्लेमेंट से, ठीक है, अब वो हटेगा कैसे, प्रेसिडेंट रूल, प्रेसिडेंट रूल के हटाने का, हटेगा कैसे, तो कह रहा है, प्रेसिडेंट रूल, पुछ नहीं है, आपको प्रेसिडेंट सिंपल प्रोक्लेमेशन से वो remove कर देगा, प्रेसिडेंट रूल, ठीक है, उतना ताम जहम की ज़रूत नहीं पड़ती है, सिर्फ लगाने के टाइम पे पड़ता है, अब आते हैं एफक्ट क्या होता है, प्रेसिडेंट रूल जब जब प्रेसिडेंट टूल डिक्लियर हो गया तो पार्लेमेंट एक्ससाइज जो है पार्लेमेंट के पास चला जाएगा स्टेट लेकिसर सबका पावर ठीक यानि अब उस स्टेट पे उस स्टेट में जो भी लौ बनेगा या जो भी रू क्या कर तो आक्ट या लौ होगा वो या प्रेसिडेंट के कॉर्डिंग चलेगा ठीक है और क्या होगा कि प्रेसिडेंट डिस्मिस कर देगा स्टेट काउंसल मिनिस्टर को यानि जो स्टेट काउंसल मिनिस्टर होंगे उसको डिस्मिस कर देगा कौन प्रेसिडेंट करेगा ठीक और इसके बाद कह रहा है प्रे प्रसिडेंट के द्वारा ही होगा तो प्रसिडेंट ही रिस्पोंसिबल होता है विधान सभा के डिसॉलूशन के लिए ठीक है कह रहा है अनी लॉट मेट बाइद प्रसिडेंट और पार्लेमेंट डिरिंग दिस पिरियड तो भी अनी कह रहा है कि कोई भी रूल अगर प्रसिडेंट डूल के टाइम पे लग बनता है तो वो प्रसिडेंट डूल के बात भी फॉलो होगा यानि आप एक बैसे एक्जामपल ले लिजे सपोस किजे कि बिहार में प्रसीडेंट रूल लागू हुआ ठीक अब बिहार में प्रसीडेंट रूल लागू हुआ तो प्रसीडेंट और पार्लेमेंट के पास है पावर बिहार का ठीक है तो यह एक rule बना, तो यह rule के according क्या होगा, कि यह presidential खतम भी हो जागा न, उसके बाद भी यह rule बना रहेगा, कि पूरे बिहार वालों को रोस बाउट के सुरिनमस्कार करना है, ठीक, उस state में पूरा बना रहेगा, presidential खतम होने के बाद भी, ठीक, next कहता है, it has no effect on fundamental rights, जानि fundamental rights का कोई भी violation नहीं होता है, आपके मौलिक एदिकार का कोई भी violation, कोई भी suspension नहीं होता है, president rule में, ठीक, वो national emergency के time पे होता है आपका, और financial emergency के time पे होता है, ठीक है, यह दोनों के time पे होता है, president rule के टाइम पे नहीं होता है, और आप लोगको हाँ, comment स्क्राइब बताइए नेशनल इमरेंसी कॉंसे आटिकल में आता है अगर आपको इसका पीडिएफ चाहिए तो आप मैं कमेंट सेक्शन में बोली आपको पीड प्रोवाइट करा दिया जाएगा ठीक मिलते नेक्स वीडियों को लिए तब तक के लिए थांक्यू आल